जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का। तो एक नई SSC के अंतर्गत जो वैकेंसी का कैलेंडर जारी हुआ था उस पर हम बात करने वाले हैं। साथ में आज की ये जानकारी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है सभी लड़कियों के लिए, जितनी भी लड़कियां डिफेंस की तैयारी करना चाहती हैं और ज्वाइन करना चाहती हैं C S F, B S F, C I S F, I T B P या ASSAM RIFLES या किसी अन्य पोस्ट की तैयारी कर रही हैं, ठीक है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस भर्ती की पूरी जानकारी, साथ में इसकी आप तैयारी कैसे कर सकते हैं, फॉर्म डालने की डेट और साथ में जो लगने वाले साथ में डॉक्यूमेंट है उस पर बात करने वाले हैं, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी बात बताएंगे कि जो SSC के अंतर्गत लड़कियों के लिए वैकेंसी आती है उसकी क्या रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहेंगे तो सारी जानकारी आपको ए टू जेड हर एक सवाल का जवाब दे दिया जाएगा। और SSC की ऑफिशियल वेबसाइट है join S S C dot N I C dot in, इसी पे SSC का कैलेंडर जारी होता था और जो दो हज़ार बाईस तेईस के भर्ती का कैलेंडर जारी हुआ है उसके अकॉर्डिंग जो वैकेंसी ऑल अराउंड साठ हज़ार, पचास हज़ार या सत्तर हज़ार के अराउंड जो SSC के अंतर्गत आने वाली है उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। उसकी लड़कियां कैसे तैयारी कर सकती हैं घर से, उसके बारे में भी हम आपको बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप वीडियो के साथ एंड तक बने रहेंगे तो आप लोग के सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। और स्पेशली टारगेट है आज की वीडियो सभी लड़कियों के लिए जितने भी डिफेंस की तैयारी करती हैं। तो सबसे पहले बता दूं, एक फिजिकल एलिजिबिलिटी का प्रोसेस होता है, वो भी आपके पास होना चाहिए, और एक एग्जाम एग्जाम का जो होता है शेड्यूल वो भी आपको क्लियर करना पड़ेगा। सबसे स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले बता दूं कि इस फॉर्म जो ये वैकेंसी आने वाली है SSC के अंतर्गत, ठीक है, ऑल अराउंड पचास हज़ार से साठ हज़ार के अंतर्गत जो आपको दिखने को मिलेगा दिसंबर से जिसके फॉर्म भरे जाने वाले हैं, ठीक है। उसके लिए जो एडवांस में नोटिफिकेशन आई है, ठीक है, आ, आपको बता दिया जाए टेंथ पास, ठीक है, टेंथ पास नॉर्मल क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए लड़कियों की, टेंथ पास, ठीक है। उसके बाद ट्वेल्थ पास है तो अदर पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकती हैं। हाँ, इसके लिए आपको सिंपली टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। फेल आप अगर होंगी तो फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकती हैं, ये एलिजिबिलिटी है फॉर्म अप्लाई करने की। फॉर्म अप्लाई करेंगे, ठीक है, एग्जाम आपको देना होगा, ठीक है, एग्जाम ये आपका सेकेंड प्रोसेस है। फॉर्म अप्लाई करने के बाद सेकेंड आपको एग्ज़ाम देना रहेगा, ठीक है। और इसमें और भी ऐसी अलग अलग पोस्ट आती रहती हैं, जैसे आसाम राइफल, अभी I T B P की आई थी एनिमल ट्रांसपोर्ट की, उसमें क्या होता है पहले आप लोग का फिजिकल होता है, क्या फिजिकल होता है, और SSC के अंतर्गत जो आने वाली है उसका पहले एग्जाम होगा, ठीक है। जो अलग से आती हैं आसाम राइफल हो गया, I T B P हो गया, BSF कांस्टेबल ट्रेडमैन का हो गया, ये जो अलग अलग पोस्ट आती रहती हैं, अभी जो आई थी पीछे मैंने बताया भी था, लड़के लड़कियों ने फॉर्म भरा भी था, उनका पहले फिजिकल होगा, ठीक है। और C R S F fireman वगैरह कांस्टेबल का फिजिकल हो भी चुका है, ठीक है, अब उनका एग्जाम का डेट आने वाला है। और उसके बाद फिजिकल मेजरमेंट होता है, एक मेडिकल टेस्ट भी आपका होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होता है, फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है, तब जाके आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर आता है, ठीक है, आपके होम एड्रेस पे। ये तो आपको और ट्रेनिंग का सेंटर जो होता है वो निर्धारित आपके ज्वाइनिंग के बाद किए का होता है, उसमें लिखा रहता है, ठीक है। ये तो प्रोसेस हो गया जो आप लोग को करना है, ठीक है, जो आप लोग को करना है। अब ये तो भर्ती देखने का प्रोसेस हो गया। हाँ, हाइट की बात कर लेते हैं, जो एलिजिबिलिटी होनी चाहिए हाइट की लड़कियों की। लड़कियां हाइट को लेके ज़्यादा कंफ्यूज रहती हैं, अनमेरिड और मैरिड। ये अनमेरिड के लिए हाइट यहाँ पे एक सौ बावन पहले एलिजिबिलिटी होती थी कि इससे ऊपर रहना नहीं चाहिए, इस समय कंपलसरी हो चुका है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, ओके, लड़कियों की हाइट। और एक दो सेंटीमीटर का छूट मिलता है, वो कास्ट वाइज मिलता है या आराम से किसी के माता पिता होते हैं, एक्स सर्विसमैन के डॉटर वगैरह तो मिलता है, ठीक है। नॉर्मल जो एज होती है आप लोग की तेईस साल तक इसमें निर्धारित की गई है, अठारह से तेईस साल, इसे अठारह कर लीजिएगा, अठारह से तेईस साल, ठीक है। उसके बाद जो छूट लेके तीस साल तक, सत्ताईस साल तक चली जाती है, क्योंकि तीन साल ओ बी सी वगैरह के लिए छूट मिलती है, एस सी एस टी के लिए पाँच साल की छूट मिल जाती है एज में, तो आराम से आगे तक अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक चली जाती है एज लिमिट। और उसकी एज बता दिया, आपकी हाइट बता दिया गया, चेस्ट कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता है, ये नॉर्मल एलिजिबिलिटी होता है, पहले फॉर्म अप्लाई करना रहता है, उसके बाद ही एडमिट कार्ड आता है एग्जाम के लिए, ठीक है। रनिंग का जो शेड्यूल होता है इसमें एग्जाम निकालने के बाद आपकी जो रनिंग होती है, हाई जंप लो जंप ये नॉर्मली होता है। रनिंग लड़कों के लिए तो पाँच किलोमीटर निर्धारित किया जाता है चौबीस मिनट में, लेकिन लड़कियों के लिए यहाँ पे आप लोग को सोलह सौ मीटर या चौबीस सौ मीटर दो देखने को मिलता है। अगर उन्हें सोलह सौ मीटर का समय दिया जाता है तो ऑल अराउंड आपको आठ मिनट साढ़े सात मिनट का समय मिलता है। अगर आपको चौबीस सौ मीटर दौड़ाया जाता है तो उस अकॉर्डिंग आपको टाइम थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। हाई जंप लो जंप भी होता है तीन फीट दस फीट का लड़कियों के लिए, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे नेक्स्ट स्टेप पे बात कर लेते हैं, ये बी एस एफ कांस्टेबल क्या है, ठीक है। उसके बाद गर्ल्स का जो नॉर्मली मेडिकल टेस्ट होता है, तो नॉर्मली मेडिकल टेस्ट उनका बॉडी का पार्ट्स, जैसे पैर वगैरह कोई टेढ़ा तो नहीं है, घुटना वगैरह सब सीधा है, हाथ में कोई टैटू वगैरह तो नहीं गुदवा रखा है आपने, ठीक है, हड्डी आपके हाथों की सही है, दांत टूटा नहीं है, आंखों से सही दिखाई देता है, कान से सही सुनाई देता है, गर्दन आपकी टेढ़ी ना हो, ठीक है, ये सब देखा जाता है। एड़ी आपकी सही हो, पंजा अंगुलियाँ टेढ़ी तो नहीं है, कुछ समथिंग हाथों की अंगुलियाँ तो ठीक है, ठीक है, केहूनी आपकी ठीक है, टेढ़ी नहीं है, यहाँ से टूटी ना हो, पहले से फ्रैक्चर ना हो, बस इतना ही नॉर्मल मेडिकल टेस्ट होता है और डीपली कोई ज़्यादा मेडिकल टेस्ट नहीं होता है। इससे रिलेटेड आपको अगली वीडियो में मैंने आपको बता भी दिया था इससे पहले मेडिकल की पूरी जो प्रोसेस होता है, और जो मेडिकल में चेक करती हैं वो एक लेडीज़ होती हैं जो आपके साथ कंफर्टेबल बनाए रखती हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बात कर लें, यहाँ पे आप लोग को जो रिटन एग्जाम होता है, रिटन एग्जाम के लिए माइनस मार्किंग भी होता है, वन बाई फोर्थ या one by third according to notification जब भी आती है उसमें रहता है। सौ क्वेश्चन आप लोग को दिया जाता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन होता है और आप लोग को अटेम्प्ट करना रहता है, जिसमें से आपको ये आपको पैटर्न दिख रहा होगा क्वेश्चन का। यहाँ पे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन मिलेंगे, जनरल साइंस के, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और इंग्लिश हिंदी।
इंग्लिश के भी शामिल रहेंगे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के अंतर्गत और अन्य एग्जाम के अंतर्गत। तो ये आपका पांचवा टॉपिक हो जाता है जो यहाँ पे शामिल नहीं है। सारे क्वेश्चन आपस में बराबर रेशियो में डिवाइड होते हैं, ठीक है। ये आप लोग को बता दिया गया। एन सी सी वगैरह का सर्टिफिकेट है तो आप लोग को छूट मिलती है, ठीक है, हाँ एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे आप लोग को जो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है SSC के अंतर्गत, एडमिट कार्ड पास में होना चाहिए, photograph, educational certificate original tenth का जिसके माध्यम से आपने फॉर्म अप्लाई किया है या ट्वेल्थ का, domicile, character certificate, caste certificate, जाति का सर्टिफिकेट, रिलीजन सर्टिफिकेट, ठीक है। और यहाँ पे स्कूल का कैरेक्टर सर्टिफिकेट स्कूल से मिल जाता है, ठीक है, या कैरेक्टर सर्टिफिकेट गांव का सरपंच जो प्रधान बना के देता है। एन सी सी सर्टिफिकेट है तो लगा सकते हैं, ये ऑप्शनल है। ये ऊपर के जो है ये मेन है, ये नीचे का ऑप्शनल है। रिलेशन सर्टिफिकेट आपके माता पिता कोई है सर्विस में तो उनका लगा सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अनमैरिड का सर्टिफिकेट कंपलसरी है, मैरिड है तो मैरिड का सर्टिफिकेट, बैंक वगैरह पासबुक का ये एफिडेविट ये लास्ट में लगता है। ये कंपलसरी जो होते हैं वो डॉक्यूमेंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको बता दूं कि ट्रेनिंग वगैरह सब वहीं पे, वो तो वहीं पे कराई जाती है, वो अलग प्रोसेस है ट्रेनिंग का। उसके बाद अगर आप लोगों ने अभी फॉर्म डाला होगा, I hope कि डाले होंगे, आसाम राइफल का, I T B P का लड़के लड़कियों ने डाला होगा या SSC का, या आगे डालने वाले होंगे, तो इस समय जो तैयारी कर रहे हैं तो मार्केट में प्रैक्टिस सेट और गाइड बुक चुपसे पब्लिकेशन की चल रही है। और इसमें जो अकॉर्डिंग टू सिलेबस बताया गया है कि क्या क्या टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। उसमें सिलेबस मेंशन है, कौन कौन सा सिलेबस है आप लोग का, कितने क्वेश्चन है, यहाँ पे टोटल पच्चीस पच्चीस डिवाइड करके हैं। यहाँ पे नब्बे मिनट का समय है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सिलेबस में डिस्कस है रीजनिंग, मैथ, हिंदी, इंग्लिश, ठीक है। उसके यहाँ आपको आ, ये करंट अफेयर भी शामिल किया गया है, भौतिक यहाँ पे general knowledge, general science, mathematics, reasoning, उसके बाद हिंदी, इंग्लिश, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन पेपर है जो मैंने फ्री में आप लोग को प्रोवाइड किया है। Telegram ग्रुप में जाइए, वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का लिंक है, वहाँ चले जाइए, वहाँ पे ये क्वेश्चन पेपर आपको बुक पूरी फ्री में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे देख सकते हैं, ठीक है, क्वेश्चन लगा सकते हैं। उसके बाद इसका लिंक मैंने DESCRIPTION बॉक्स में मेंशन कर दिया है, वहाँ से आप परचेस आसानी से कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई और सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स खाली पड़ा है, कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। हाँ, वैकेंसी के डिटेल अब मैं आपको देने जा रहा हूँ, जो ऑल अराउंड फिफ्टी थाउजेंड के अप्रॉक्सीमेट आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। दिसंबर के नियर अबाउट आप लोग के फॉर्म भरे जाएंगे और दो हज़ार तेईस में आप लोग का मई के आसपास एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा और आपका फिजिकल भी अगस्त सितंबर के अराउंड हो जाएगा, चौबीस के चुनाव से पहले, ठीक है। क्योंकि आप लोग को पता है केंद्र की भर्ती है, केंद्र की जब भर्ती आएगी तो प्रधानमंत्री का दो हज़ार चौबीस का चुनाव आएगा, उससे पहले अगर ये वैकेंसी देते हैं तो हालांकि जनता में एक पॉजिटिव माहौल बनेगा और पॉजिटिव माहौल बनेगा तो चुनाव जीतने की आशंका पूरी जताई जा रही है, ठीक है। और आप लोग को बता दूं, और अन्य स्टेट की कोई वैकेंसी आती है स्टेट वाइज तो बता दिया जाए, और केंद्र की स्पेशल भर्ती आती है तो उसकी अपडेट सबसे पहले मिलेगी। उसके लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन है, क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कॉर्नर में एक बेल आइकन बनेगा, प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे दबा दें ताकि सारी अपडेट आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।